आज कल Corona Virus से भी ज़्यादा खतरनाख बिमारी फैल रिये, ये बिमारी ना तो छूने से फैलती है ना तो पानी पीने से ना तो छीखने से लेकिन फिर भी इस बिमारी का pathogen हम सबके हाथ में और शायद ये बिमारी आपको भी है, इस बिमारी का नाम है forwarded as received, यानि rumors फैलानी की पिछले कुछ दिनों से कोरोना वाइरस यानि COVID-19 के बारे में इतना जाधा discussion शुरू हो गया है कि सब लोग डॉक्तर बने कुछ वाट्साप, Facebook, Instagram पे इतने सारे suggestions आना स्टार्ट होए हैं कि क्या सही है, क्या गलत है, who knows? तो आज कुछ common myths को debunk करते हैं और यह हम WhatsApp यानिवरसिटी से debunk नहीं करेंगे कुछ WHO के experts, CDC के doctors हैं जिन्होंने बहुत सारी information दी हुई है उस information को हम आपके लिए decode करने वाले हैं मास्क लगाने से, कोरोना वाइरस से आप safe हो जाओगे मास्क उनके लिए होता है, जिनको cold या flu के symptoms already है मास्क पोलुशन से बचाता है, COVID-19 से नहीं प्रिकोशन के लिए अगर मैंने मास्क पहना, तो क्या फरक पड़ता है? एक एसे hypothetical situation ले लेते हैं, जिसमें आपने मास्क पहना हुआ है और आप ऐसे व्यक्ति के कॉंटाक में आते हैं, जो अल्रेडी इंफेक्टे है तो वो जो जो ड्रोपलेट से अपके मास्क पर सेटल हो जाते हैं और मास्क उतारते समये, आप आपके नूज को टच करते हैं और ultimately ऐसे आप वाइरस के तच में आ जाते हैं Plus, now you see these masks everywhere Nobody knows how to clean them किसी को ये पता नहीं है कि उसको डिसिंफेक कैसे करते हैं आपका यूज़ होचाने के बाद आप तो ये कच्छरे की डिप में फेक देंगे जिसके वज़े से कोरोना वाइरस तो नहीं लेकिन बाकी बहुत सारी बिमारिया फैल सकते हैं कोरोना वाइरस बॉडी फ्लूइट से फैलता है जब आप एक बार चीकते हो तो आप 1 लाग जर्म ड्रॉपलेट्स डिस्चार्ज करते हो स्पेसिफिकली COVID-19 के वाइरस आठ से 10 खंटे बॉडी के भार जिंदा रहते हैं मास्क पहना एक टेंप्ररी प्रोटेक्टिव लेयर है जो उतना भी एफेक्टिव नहीं है मास्क से बेटर है कि एक रुमाल लीजे और आपके फेस को कवर कीजे उस रुमाल को आपके कपड़ों से अलग गरम पानी प्रोटी नौनवेज खाने से कोरोना वाइरस फैलता है COVID-19 का फर्स्ट केस वुहान की मीट मार्केट में डिटेक्ट हुआ था जहां बहुत सारे अजीब-जीब नौनवेज के दिश्चिस मिलते हैं जैसे की स्नेक सूप, बैट सूप और बहुत सारे एक्जॉर्टिक अनिमल्स Dr. Kuliria, जो एक डिरेक्टर है, उन्होंने भी ऐसे काया है कि एग्स यद चिकिन खाने से कोरोना वाइरस नहीं फैलता कुछी दिनों पहले में एक वीडियो देखा जहां पे एक फार्मर उसके 100-200 चिकिन को जिंदा दफना देता है बिकॉर्स का डर है अब्सक्रिमिनल वेस्ट वेस्ट अफ रिसोर्स एंद तूपिड आपके पेट्स के विजए से आपको कोरोना वाइरस हो सकता As of today, only one dog has been diagnosed with COVID-19 in Hong Kong और उसे चोई बिमारी लगी वो उसको उसके ओनर से लगी आप अजन ओनर बहार जाते हो, लोगोसे घूल मिलते हो and you can come in contact with an infected person आपके पेट्स को आप से खत्रा है, not the other way around China के पास coronavirus की दवाई है, लेकिन वो दुनिया से ये सुपा रहा है See, making vaccines from scratch is really difficult and coronavirus is really new for humans Near future में ऐसे कोई vaccine आना तो काफी difficult लगता है लेकिन हा, control करने के measures, उसको early detect करने के measures जरूर है Hand sanitizers are much better than washing your hands कुछ दिनों पहले मैंने Facebook पैसे post देखी के लोग hand sanitizers double the price, triple the price पर बेच रहे हैं Hand sanitizers लोग black में खरीदेरें Disease control expert Mr. Bharat Pakhania says that washing your hands with warm water and soap and then drying it is the best solution we have right now Hand sanitizers that have 60 to 90% of alcohol content do provide protection against coronavirus but it is not better or worse than just washing your hands with soap लेकिन योग hand sanitizer or tissue paper को ऐसे होड कर रहे हैं जैसे कि कोई end of the world situation आ गई है आपने तो वो वीडियो देखा ही होगा where two women are fighting for a pack of toilet paper नसूप मा See, बात false scarcity की है जिनको इन चीजों की जरूरत नहीं है वो अगर ये चीज़े होड करके रखेंगे तो जिनको इनके actually जरूरत है जैसे कि doctors या कि लोग जो ऐसे एरिया में रहते हैं पर water scarcity है उन तक ये चीज़े पहुंचिंगी ही नहीं See, there are more myths doing rounds of whatsapp right now but then, मैं उनका explanation देना जरूरी नहीं समझता I'll just read them out for you alcohol पीने से coronavirus के against immunity बढ़ती है अगर आपकी सास अगर आप 15 से जादा रोख सकते हैं तो फिर आपके lungs healthy है और coronavirus से आप safe हो रूम में onion काटके रखो तो फिर coronavirus रूम में आता ही नहीं अगर ऐसा होता तो फिर चाइना के market से coronavirus पहलता ही नहीं coronavirus से भी जादा डेंजरस मिमारी है डॉक्टर बदने की बुमारी COVID-19 के बारे में अगर आपको कोई सला देता है तो दो मिनिट रुकिए और सोचे कि उस इंसान के उस बारे में कोई expertise है या नहीं आपकी overall immunity बढ़ाने के लिए जो भी local नुसके आपको करने हैं वो कीजे हमारे कुछ दोस्तों ने काफी अच्छे वीडियोस बनाये हुए जिनके links में आपको दे दूँगा लेकिन कोई भी medicine लेने से पहले आपके family doctor को consult कीजे ऐसा ना हो जाए कि coronavirus से बचने के लिए आप आपके शरीर को कोई permanent damage कर दे coronavirus से भी ज्यादा dangerous है जूट बोलने की दुमारी इंडिया ने कुछ coronavirus hotspot countries को blacklist में डाला है और यहां से जो इंडियन्स आते हैं उनको quarantine करना बहुत जरूरी है लेकिन कुछ महान लोग ऐसे भी हैं जो अपने travel plans ठीक से declare नहीं करते हैं detour वाली flight ले ले लेते हैं और quarantine से बचने की कोशिश करते हैं अगर इन लोगों को भी infection हो सकता है जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो छोड़िये फ्लाइट लेते वक्ट भी first class से travel करते हैं तो फिर किसी को भी infection हो सकता है coronavirus से भी जादा dangerous है oversmart बनने की बिमार travel avoid कीजिए हम खुड travel filmmakers है लेकिन फिर भी हम travel avoid कर रहे हैं क्योंकि community की health से हमें फरक पड़ता है IPL postponed हो गया है महाराष्ट्रा में malls, theaters, band है community में ये spread होने से रोकना जरूरी है social distancing is a must मेरे friend list में ऐसे कितने सारे लोग हैं जो अभी US, UK, Italy से वापस आया हुए अगर आप भी ऐसे लोगों को जानते हैं तो फिर उनको tag कीजिए अगर कोई ऐसे influencers हैं जिनको आप जानते हैं उनको tag कीजिए ताकि ये message उन तक पहुँच सका सी बागी कुछ होना हो, एक अच्छी चीज ज़रूर होगी है coronavirus की वज़े से public में छीकने या खासने में रोगों को थोड़ा सा awkward feel होता क्योंकि at least इंडिया में सबसे ज़ादा dangerous बिमारी है careless होने की बिमारी क्या फरक पढ़ता है रास्ते पर थूख दिया तो, क्या फरक पढ़ता है चीक दिया तो, क्या फरक पढ़ता है यार सब करते हैं शायद पहले आप अगर रस्ते पर कोई थूखता है तो उसे टोकने में हिचकी चाते होंगे लेकिन अब मत हिचकी चाहिए क्योंकि जो लोग गलत हैं, वो क्यों गलत है, इसका एहसास पूरी दुनिया उनको हर रोज करा रही है जरूरत है तो आपके एक reminder की चलिए, at least इस बिमारी का इलाज करते हैं हाथ तब भी दोते हैं जब coronavirus का threat ना हो चींकते वक्त रुमाल कंपल सरी और थूंकना, well, पान खाना ही छोड़ देते हैं ना यार So share this video, अगर आपको ये video डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कीजे, आपकी भाशा में translate कीजे और जादा से जादा शेर कीजे, क्योंकि ये message लोगों तक पहुँचना बहुत ज़रूर है Coronavirus यानी COVID-19 का कैसे इलाज जूनना है, उसका क्या करना है, ये experts पे छोड़ देते हैं फिलाल हम इन सारी बिमारियों का इलाज करते हैं क्योंकि एक के करने से क्या फरक पढ़ता है, लेकिन एक-एक के करने से बहुत फरक पढ़ता है और इन दोनों लाइन्स में सिर्फ एक का फरक है और दास दरीजन वाए, फरक पढ़ता है इंडिया कोरोनावाइरस से कैसे डील कर रहा है अक्चली काफी अच्छी तरीके से डील कर रहा है और कैसे ही हम अगले वीडियो में बताएंगे